Hi friends, welcome back to the channel, One Second, एक नया ब्लोक में आपका स्वागत है, आज का जो ब्लोक रहेगा राइडिंग रिलेटेड, अगर आप रेगुलार बाइक राइड करते हैं, तो आपको क्या-क्या बेसिक चीज रिक्वार्मेंट रहता है, जो की आपका सेफटी प्रोपोज के लिए है, उसक खुद यूज करता हूँ, तो मैं आपको डिटेल्स आज बताऊँगा कि कौनसा-कौनसा राइड गियर में यूज करता हूँ, जो की सेफटी के लिए अच्छा रहेगा, एक्च्वाली मैं 7-8 साल से राइड कर रहा हूँ, मतलब लॉंग राइड कर रहा हूँ, 200-300-400 किलो बाद एक साल से में regular अभी राइड कर रहा हूँ, जो की ब्लॉगिंग कर रहा हूँ, उसके बाद से मैं राइड गियर कुछ परचेस किया हूँ, जो की बजएड में है, और सफच बढ़ा चीज है, सेफटी और सेफटी प्रपोस के लिए, यह मैं परचेस किया हूँ, जो क मेरा राइड के टाइम अगर कुछ ऐसा गाड़ी स्लीब हो गया चोटा मोटा इसे एक्सिडेंड हो गया तो वो मुझे बॉड़ी को पूरा प्रोटेट करता है सो चलिए मैं डीटेल्स बता तूँगा कौनसा कौनसा राइडिंग गयर मैं यूज करता हूँ उसका कॉस्ट कितना है अभी मैं जो बेसिक राइडिंग गयर यूज करता हूँ मैं अभी डीटेल्स पुरा दिखा देता हूँ और उसके बाद एक अग करके मैं उसका जो quality है बताऊँगा और उसका rate कितना है डिटेल्स बताऊँगा जैसे कि आप लोग देख सकते हैं राइडिंग जैकेट और ये नीगाड इलबो गड़ और इसके बाद हेलमेट और ये राइडिंग सूस जिसका की मैं वीडियो पहले बना चुका हूँ और ये राइडिंग ग्लोप और भी दो-तिन वेराइडिका ग्लोप में कभी करता अगर आप प्रापरली अच्छा हेलमेट अगर पहनते हैं तो आपको पूरी तरह से प्रोटेट करता है और इसका जो ग्लास है, अंटी रिफ्लेक्टर ग्लास में लगाया हूँ, और उसको में कोटेट किया हूँ, पर में तोड़ा अगर स्क्राच फच होगा तो ये पता नहीं चलेगा, बहुत ही अच्छा है और उतना हेवी भी है नहीं, और हेड के फिट आता है, बाहर का जो न अच्छली, एलबो गार्ड में रेगुलर यूज नहीं करता हूँ, क्योंके जब राइडिंग जैकेट पैंता हूँ, उसका प्रोटेक्ट के लिए अल्रेडी एलबो गार्ड है, और नॉर्माली मैं निगाड ही उज करता हूँ, क्योंके राइडिंग पैंट में नहीं इसका जो बजट है, फंदरा सुरूपी लिया था, यह मैं ऑनलाइन से पर्चेस किया था, और इसके साथ यह जो ग्लोप्स भी दिया था, साइध यह कॉंबो पैक था, फंदरा सुमें एक्जाटली याद नहीं है, बहुत दिन हो गया, एक साल से उपर हो गया, यह मतलब ग बारा सुरूपी है, लेकिन वाटरफू है नहीं, और मैं कभी-कभी इसको यह यूच करता हूँ, अगर आप ऐसे बाइक में जाते हैं, बाइक स्लिप होता है, तो तीन चीज सबसे ज्यादा इंजरी होता है, जैसे कि आपका नी हो गया, उसके बाद इल्बो हो गया, उसके बात आपका फिंगर सेरिया वो भी थड़ा इंजरी होता है मेरा भी हुआ था एक बार जो मैं एक बार मेरा जो गाड़ी स्लीप हुआ था सबसे बड़ा चीज है आप नी को प्रोटेट करेंगे एल्बो हेलमेट और ये हैंड जैसे आपका फिंगर हो गया और मैं और एक जो है राइडिंग ग्लोब्स यूज करता हूं ये मैं पर्चेस किया था गया तीन-चार महिना दो-तिन बार यूज किया हूं ये थोड़ा बहुत अच्छा है ये वाटरप्रूव है इसका कॉस्ट लिया था 4,500 रुपया बहुत ही अच्छा क्वालिटी जगा अगर मैं लॉंग ड्राइब के लिए जाता हूं तो ये वाला यूज करता हूं और उसके बाद हो गया राइडिंग सूप और मैं यूज करता हूं और जो का जो की स्टार्टिंग मोडल है राइडिंग सूप का और भी बहुत वैसे कॉस्टली आता है 7,000, 8,000, 10,000 बहुत कंपानी का आता है लेकिन इसका बजट फ्रेंडली है इसको आप 3,700 में पॉर्चेस कर सकते हैं ये हाप है और एक फूल भी आता है और इसको मैं 4-5 बा मैरा राइडिंग जैकेट अब देख सकते हैं ये इसकिमिटर का है और जैकेट जो भी मार्केट में मिलता है मिनिम्मा जो स्टार्ट नAg 것으로 pas 64 je जो कि बीवी जी का है राइन्ख का है सिर्मितर का बहुत स़ा इकमपानी आता है ठीक तीक अगे इसका लेबल टू प्रोटेक्सान है जिसमें आप replied ऐल्बो प्रोटेक्सान आब बैकसाइड प्रोटेक्सान है और उसके बाद दो है solder protection है अगर आप एसे गाड़ी से sleep करते हैं तो यह तीनों चीज जो है maximum आपका injury होने का chances रहता है इसको आप protect कर सकते हैं तो रेगुलर आप कहीं भी long drive पे जाएए 100-200 km जाएए तो at least riding jacket और helmet दो सबसे important चीज है दोनों आप पहन के जाएए maximum आप injury से बढ़ सकते हैं जो basic requirement रहता है riding related, riding gear related में details अब दिखा दिया हूँ और यह से भी एक दो चीज रहता है मैं use करता नहीं हूँ riding parent रहता है लेकिन मैं use करता नहीं हूँ जो basic requirement रहता है बस यही so friends मेरा जो total budget आया जितना भी riding gear में use करता हूँ approximately 20,000 so इससे भी आप थोड़ा काम budget में total over ID 15,000 के आसपास होने से आपका पूरा completely riding gear आ सकता है so आज का ब्लोग में बस इतना ही नया ब्लोग मेरा एक long ride होने वाला है approximately 400-500 km एक सीरी जाने वाला है साव थोड़ीचा का so उसके लिए थोड़ा preparation चल रहा है और वो confirm में ही हुआ है जब होगा तो मैं update बता दूगा so friends आज का ब्लोग में बस इतना ही बाई take care have a nice day